हेलो दोस्तों, चलिए हम लोग इस वीडियो में जानेंगे बिहार शिक्षक के बारे में, क्योंकि अब देख लीजिए, अब प्रोटेस्ट और विरोध करने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि अब जो कैबिनेट है, कैबिनेट से मुहर लग चुकी है। देखिए, तेजस्वी यादव का ट्वीट है, यहाँ पर दिया गया है कि आज महागठबंधन की बिहार सरकार ने आज कैबिनेट में एक लाख अठहत्तर हज़ार से अधिक शिक्षकों की बहाली पर मुहर लगा दी गई है। शीघ्र ही नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। और साथ ही में यह भी ट्वीट किया है कि जो बिहार पुलिस में पचहत्तर हज़ार पदों पर नियुक्ति का भी स्वीकृति दी गई है। तो यहाँ पे अब मुहर लग चुका है। अब जो भी आपको बीपीएससी का एग्ज़ाम तो अब देना ही पड़ेगा, कोई हाल में अब विरोध विरोध करने से कुछ नहीं होगा। जैसे ही सिलेबस आती है, सबसे पहले जानेंगे कि सिलेबस कब आएगी, साथ में एग्ज़ाम डेट कब आएगा और एग्ज़ाम कब कंडक्ट होगा। चलिए सभी चीज़ इस वीडियो में हम देखेंगे। सो पहले तेजस्वी यादव का तो ट्वीट देख लिए कि आपको अब तो बीपीएससी एग्ज़ाम देना ही पड़ेगा, क्योंकि कैबिनेट के मोहर लग चुकी है, अब कोई संशोधन वगैरह नहीं हो सकता है। सो चलिए अब देखते हैं कि सिलेबस कब जारी किया जा सकता। देख लीजिए, ये हिंदुस्तान पेपर है, उसमें दिया गया है कि शिक्षक का जो बहाली है एक लाख अठहत्तर, वो रास्ता साफ हो चुका है। नीतीश सरकार ने जो शिक्षक नियमावली है 2023 उस पर अपना मोहर लगा चुके हैं। सो अब संशोधन होने की बहुत ही कम उम्मीद है, न कब बराबर ही है। और इसका जो एग्ज़ाम है सिलेबस, माना जा रहा है कि परीक्षा का जो सिलेबस तैयार किया जाएगा और अनुमान मुताबिक 10 मई, आप याद रखिएगा 10 मई मीन्स अब सिर्फ 8 दिन ही बचे हुए हैं, 8 दिन बचे हुए हैं। 10 मई तक आपका जो भी सिलेबस है, सिलेबस वगैरह जारी कर दिया जाएगा 10 मई तक। और आपका मई जून तक आपका ऑनलाइन जो एग्ज़ाम, जो ऑनलाइन फॉर्म वगैरह है, नोटिफिकेशन वगैरह आ जाएगा। आप जून से आप फॉर्म भर सकते हैं। जून जुलाई तक आपका आ, क्या एग्ज़ाम आ जाएगा, एग्ज़ाम डेट आ जाएगा, आपका एग्ज़ाम कंडक्ट होगा। सो चलिए सबसे पहले 10 मई तक हम इंतज़ार करेंगे कि क्या-क्या सिलेबस है। अगर सिलेबस आ जाता है तो फिर हम लोग इस चैनल पर जितने भी बीपीएससी के पुराने क्वेश्चन वगैरह हैं इस पे हम लोग और बीपीएससी से रिलेटेड क्वेश्चन और बिहार टीचर से रिलेटेड क्वेश्चन जो भी मिलेगा, हम प्रीवियस ईयर का भी एक बार कंडक्ट हुआ था उन्नीस सौ पंचानवे या छियानवे में, वो सभी इसमें हम वीडियो में डाल देंगे इस चैनल पे। सो अब 10 मई तक वेट कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए धन्यवाद।